तो दोस्तों, बीते कुछ महीनों में भारत में पी सेवेंटी फाइव आई सबमरीनों का चर्चा काफी अधिक है, खास करके तब से जब से जर्मनी के द्वारा भारत के सामने अपने सबमरीनों का प्रस्ताव रखा गया। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि फिलहाल जर्मनी और भारत के बीच में ये जो सबमरीनों का डील है ये काफी आगे बढ़ चुका है और जल्द ही ये डील के ऊपर हस्ताक्षर भी हो सकता है। मतलब एक तरीके से भारत के सबमरीनों की आवश्यकता जर्मनी के द्वारा पूरा किया जा सकेगा। लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ सवाल बना हुआ है कि भारत क्या अपने खुद के बलबूते पे कोई स्वदेशी सबमरीन नहीं बना रहा है। तो दोस्तों, इन सवालों का भी जवाब हाल ही में मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड की तरफ से दिया गया और बताया जा रहा है कि मझगांव डॉकशिप बिल्डिंग इंडिया का पहला indigenous conventional submarine next year मतलब साल 2024 में कमीशन करेगा। अब दोस्तों, इससे आप लोगों को काफी हैरानी हो सकता है कि जो भारत विदेशों से सबमरीनों को खरीदने को लेके सफलता हासिल नहीं कर पा रहा है, वहां पे किस तरीके से छुप छुपा के ऐसे बड़े काम को अंजाम दे दिया गया और कैसे कहा जा रहा है कि Next Year स्वदेशी इंडिजीनियस सबमरीनों को कमीशन भी कर लिया जाएगा। असल में दोस्तों, हाल ही में मझगांव शिप बिल्डिंग लिमिटेड की तरफ से एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करते हुए जानकारी दिया गया है कि ये जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मतलब गवर्नमेंट कंपनी है, ये इंडिजीनियस सबमरीनों को डेवलप करने को लेकर एक बहुत बड़ा सफलता हासिल किया है और पहला संपूर्ण स्वदेशी इंजनों को डेवलप कर रहा है। हालांकि दोस्तों, ये जो सबमरीन है ये उस तरीके का सबमरीन नहीं है जिस तरीके का सबमरीन भारत के द्वारा जर्मनी से खरीदने को लेकर बातचीत किया जा रहा है या फिर प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत खरीदने को लेकर काम किया जा रहा है। पर दोस्तों, इसका मतलब ये भी नहीं है कि ये जो सबमरीन है ये भारत को जरूरत नहीं है या ये भारत की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता। बेसिकली दोस्तों, जिन सबमरीनों का जिक्र किया जा रहा है ये कोई अनमैंड सबमरीन या अनमैंड अंडर वाटर व्हीकल भी नहीं है, बल्कि मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड असल में एक मिड गेट सबमरीन के ऊपर काम कर रहा है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो मिड गेट सबमरीन के प्रोटोटाइप है जिसे कि एम एस एक जीरो टू ए नाम दिया गया है, ये तैयार है और साल 2024 में ये कमीशन हो सकता है। दोस्तों, इस तरीके के सबमरीन असल में इंडिया में मैरीटाइम मिशन में एक वाइटल रोल निभा सकेगा और ये कॉम्बैट स्विमर्स या फिर कहे तो भारत के जो नेवी के स्पेशल फोर्सेस है उसके ऑपरेशंस को और मजबूत कर सकेगा। अब दोस्तों, लंबे समय से indian navy ऐसे मिड गेट सबमरीनों को हासिल करने को लेकर प्रयास कर रहा है और आपके जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं कि ऐसे सबमरीन असल में कोवर्ट मिलिट्री ऑपरेशंस को अंजाम देने के लिए है, ताकि ये जो स्पेशल फोर्सेस के सैनिक है ये इन सबमरीनों का इस्तेमाल करते शैलो वाटर से दुश्मन के कोस्ट तक जा सके। दोस्तों, ऐसे मिड गेट सबमरीनों को लेकर बताया जा रहा है कि ये जहाजों से लॉन्च किया जा सकेगा और इसका प्राइमरी रोल होगा कि स्विमरों को दुश्मन के पोर्ट तक ले जाना हो या फिर वहां पे जाके माइंस बिछाना हो, और उसके बाद हॉस्टाइल एरिया से रेस्क्यू के लिए भी इन सबमरीनों का इस्तेमाल किया जा सकेगा, क्योंकि ये सबमरीन स्विमर्स को आसानी से कैरी करके पानी के नीचे से छुपा के दूर तक ले जा सकेगा और जहाज तक पहुंचा के रेस्क्यू भी कर सकेगा। दोस्तों, यहाँ पे जो M S X zero two A submarine के प्रोटोटाइप का ज़िक्र किया जा रहा है। असल में ये जो सबमरीन है, ये इतना बड़ा होगा कि ये पायलट और को पायलट के साथ साथ संपूर्ण कॉम्बैट टीम को उनके स्पेशल गियर्स या फिर कहे तो उनके हथियारों के साथ कैरी कर पाए। अब दोस्तों, इस तरीके के जो मिडगेट सबमरीन है, ये कई सारे देशों के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। इवन अमेरिका के जो नेवी के सील है, वो भी ऐसे सबमरीनों का इस्तेमाल करते हैं। और भारत के लिए भी ऐसे सबमरीनों का आवश्यकता लंबे समय से है और इसी कारण से लंबे समय से ऐसे सबमरीनों को हासिल करने का प्रयास भी किया जा रहा है। अब दोस्तों, इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि ये जो मिडगेट सबमरीन है, ये असल में किसी भी तरीके के एक्सेल यू you we या फिर अंडर वाटर ड्रोन के जैसा नहीं होगा, बल्कि ये बड़े आकार का होगा जो कि अनमैंड तरीके से कंट्रोल नहीं होगा, बल्कि संपूर्ण रूप से मैंड तरीके से कंट्रोल होगा। दोस्तों, ये खबर मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के लिए तो एक बड़ा खबर है ही, साथ में पूरा भारत के लिए और indian navy के लिए भी बड़ा खबर है, क्योंकि इसके बाद और ऐसे मिडगेट सबमरीनों को भारत के द्वारा किसी अन्य देश से खरीदने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इवन दोस्तों, इससे जो इंडिया के नेवी के जो स्पेशल फोर्सेस है, उसके भी मजबूती होगा और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि दुश्मन के कोस्ट तक या दुश्मन के पोर्ट तक जाके मिशनों को अंजाम देना और आसान होगा। हालाँकि मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड को यहीं पे ही नहीं रुकना चाहिए, बल्कि इसके साथ साथ संपूर्ण डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन मतलब जिस तरीके के सबमरीन प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत खरीदने का प्रयास चल रहा है, उस सबमरीनों का भी डेवलपमेंट करना चाहिए। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि जो तीस साल प्लान था, जिसके अंतर्गत चौबीस सबमरीनों को indian navy के लिए बनाया जाना था, उनमें छह सबमरीन तो प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत है और छह प्रोजेक्ट 75 आई के अंतर्गत है, लेकिन बाकी के जो बारह सबमरीन है वो संपूर्ण रूप से इंडिजीनियस होना था। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड काफ़ी सारे सबमरीनों के पार्ट्स तो अब तक बना चुका है और भारत के कई सारे अन्य संस्थाओं के द्वारा ऐसे पार्ट्स को बनाया जा रहा है जो सबमरीनों में इस्तेमाल हो सके। और ये भी खबर है कि कोई इंडिजीनियस सबमरीनों के डिज़ाइन के कॉन्सेप्ट के ऊपर भी काम किया जा रहा है और प्रोजेक्ट 75 आई के शुरुआत के साथ साथ भारत ये स्वदेशी इंडिजीनियस सबमरीनों के काम को भी तेज रफ्तार करेगा। दोस्तों, असल में इसी कारण की वजह से प्रोजेक्ट 75 आई में भारत बड़े मात्रा में टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और स्वदेशी इक्विपमेंटों को इस्तेमाल करना चाहता है ताकि जो स्वदेशी इंडिजीनियस सबमरीनों के कॉन्सेप्ट है उसमें आसानी हो और जल्द से जल्द ऐसे सबमरीनों को तैयार किया जा सके। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड की तरफ़ से जो सबमरीन बनाया गया है, ये इंडिया के लिए कितना आवश्यक है, कॉमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।